नमस्कार, मैं Rajesh Lakhera, assistant professor chemistry. आज अपना टॉपिक है ligands. लिगेंड वे स्पीसीज होती हैं जिनके पास दान करने के लिए लोन पेयर उपस्थित हो। मान लो ये लिगेंड को मैंने एल से दर्शाया है, इसके पास लोन पेयर उपस्थित है और यह किसी भी एटम को लोन पेयर दान कर सकता है। तो ऐसी स्पीसीज जो लोन पेयर डोनेट कर सकती है उसे क्या कहा जाता है? लिगेंड कहा जाता है। एग्जाम्पल के तौर पर देखें अपने लिगेंड को, तो जैसे मान लो कि एन एच थ्री है, इसको अमोनिया कहते हैं और अपने कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में इसको एमीन कहा जाता है लिगेंड के रूप में। तो इसके पास नाइट्रोजन के पास लोन पेयर प्रेजेंट है, ये लोन पेयर डोनेट कर सकता है, तो ये क्या हुआ? लिगेंड हुआ। इसी प्रकार से सी एल माइनस भी लोन पेयर डोनेट कर सकता है, सी एन माइनस भी लोन पेयर डोनेट कर सकता है। इसके ये तो सभी एक लोन पेयर डोनेट कर सकते हैं, तो इनको कहा जाता है मोनोडेंटेड लिगेंड। कई ऐसे भी लिगेंड होते हैं जो एक साथ एक से अधिक लोन पेयर डोनेट कर सकते हैं, जैसे इसे कहा जाता है जैसे एथाइलिन, और इसके साथ दो एन एच टू समूह हो तो इसे कहा जाता है डाई एमीन। तो इसके पास लोन पेयर डोनेट करने वाले टू एटम हैं, दो परमाणु ऐसे हैं जो लोन पेयर डोनेट कर सकती हैं, तो ऐसे लिगेंड को कहा जाता है डाइडेंटेड लिगेंड। कई ऐसे भी होते हैं जो तीन लोन पेयर डोनेट कर सकते हैं, तो उसे कहा जाता है ट्राइडेंटेड लिगेंड। तो लिगेंडों का क्लासिफिकेशन कैसे किया गया है? सर्वप्रथम लिगेंड को दो भागों में बांटा गया है, एक है मोनोडेंटेड लिगेंड, एक है पॉलीडेंटेड लिगेंड। मोनोडेंटेड लिगेंड वो लिगेंड होते हैं जिनके पास लोन पेयर डोनेट करने वाला एक ही एटम हो, और पॉलीडेंटेड लिगेंड ऐसे लिगेंड होते हैं जिनके पास लोन पेयर डोनेट करने वाले एटम की संख्या दो या दो से अधिक हो। फिर मोनोडेंटेड लिगेंड को फिर तीन भागों में बांटा गया है। मोनोडेंटेड लिगेंड को तीन भागों में बांटा गया चार्ज के आधार पर। यदि चार्ज है न्यूट्रल है, न्यूट्रल का मतलब कोई भी चार्ज न हो, और ऐसे लिगेंड जिनके पास लोन पेयर डोनेट करने वाला एक एटम है लेकिन कोई चार्ज नहीं है, तो ऐसे लिगेंड को न्यूट्रल लिगेंड कहा जाता है। हो सकता है कि लोन पेयर डोनेट करने वाला एटम एक है लेकिन उन पर चार्ज पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव चार्ज वाले पॉजिटिव चार्ज हो तो ऐसे लिगेंडों को मोनोडेंटेड पॉजिटिव चार्ज वाले मोनोडेंटेड लिगेंड कहेंगे। इसी प्रकार से हो सकता है कि नेगेटिव चार्ज वाले भी मोनोडेंटेड लिगेंड हो सकते हैं।
सबसे पहले neutral monodentate ligand. Neutral monodentate ligand का अर्थ है इस पर कोई भी चार्ज नहीं है। जैसे अपने H2 है, जल है, जल पर कोई चार्ज नहीं है और जल को कहा जाता है एक्वा। अक्वा अपने IUPAC नाम देंगे ना कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का, तब ये काम आएंगे। तो जल को जब लिगेंड की बात काम करता है तो इसे कहा जाता है अक्वा कहा जाता है। इसी प्रकार से NH3 है वो लिगेंड की बात काम करता है तो इसे कहा जाता है एमीन कहा जाता है। और यदि पीरिडीन लोन पेयर डोनेट करे तो इसे कहा जाता है पीरिडीन, इसको शॉर्ट में PY कहेंगे, शॉर्ट में इसे कहा जाता है PY। इसी प्रकार कार्बन मोनोऑक्साइड है उसको कहा जाता है CO को कार्बोनिल। तो ये इन सभी पर कोई चार्ज नहीं है तो ये क्या है, न्यूट्रल मोनोडेंटेड लिगेंड है। यदि चार्ज पॉजिटिव हो, चार्ज नेगेटिव हो तो भी ये मोनोडेंटेड लिगेंड हो सकते हैं और पॉलीडेंटेड लिगेंड भी हो सकते हैं। तो अपने बात कर रहे थे न्यूट्रल की, न्यूट्रल के अन्य एग्जाम्पल भी और भी हैं, जैसे CS है, इसके पास भी लोन पेयर उपस्थित है, इसे कहा जाता है थायोकार्बोनिल। कार्बोनिल CO को कहा जाता है और CO में ऑक्सीजन के स्थान पर सल्फर आ गया तो इसे क्या कहेंगे, थायोकार्बोनिल। ये भी न्यूट्रल मोनोडेंटेड लिगेंड है। इसी प्रकार से मिथाइल एमीन, तो मिथाइल एमीन एक प्रकार की प्राइमरी एमीन है, नाइट्रोजन के पास लोन पेयर प्रेजेंट है, ये लोन पेयर डोनेट कर सकता है, तो ये भी एक मोनोडेंटेड लिगेंड है। इसी प्रकार से बहुत से एग्जाम्पल है इनके, ट्राईफेनिल फोस्फिन, ट्राई एल्किल फोस्फिन। तो इस प्रकार से ये सभी क्या है, मोनोडेंटेड लिगेंड है। इनके स्क्रीनशॉट ले लो और इनको अपने याद कर लेना है। ये ट्राइक्लोरोफोस्फिन PCl3 भी, जैसे NH3 है तो ये नाइट्रोजन वाले परिवार का ही फास्फोरस होता है, PH3, PF3, PR3, ये सभी मोनोडेंटेड लिगेंड होते हैं।